राहुल गांधी जी, मुझे लगता है राहुल गांधी जी के अलावा कोई काबिल आदमी पूरी पार्टी में नहीं है। इनके पार्टी के लोग जब सरकार बनती है तो मिनिस्टर बनने लायक तो हैं, लेकिन पार्टी प्रेसिडेंट बनने के लायक नहीं है। इनकी पार्टी जब राष्ट्रपति के लिए नाम नॉमिनेट करने वाली होती है तो इनके कैंडिडेट राष्ट्रपति बनने लायक तो हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी का प्रेसिडेंट बनने के लायक नहीं है। इनकी पार्टी से लोग प्रधानमंत्री बनने के लायक तो हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी का प्रेसिडेंट बनने के लायक नहीं है। मुझे लगता है कांग्रेस पार्टी ने अपनी प्रेसिडेंशियल पोस्ट को भारत की किसी भी डेमोक्रेटिक पोस्ट से कहीं ज़्यादा ऊपर रखा है। एक सौ उनासी, एक सौ नवासी साल का हिस्ट्री अपना बताने वाली कांग्रेस पार्टी, जो 189 ईयर ओल्ड पार्टी है, जिसके प्री इंडिपेंडेंस में मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद और सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी और ना जाने कितने सारे नाम, ऐसे ऐसे बड़े बड़े हिस्टोरिकल नाम जो इनके प्रेसिडेंट रहे, लेकिन पोस्ट इंडिपेंडेंस के बाद बयालीस साल से ज़्यादा नेहरू और गांधी परिवार ने राज किया है। चाहे वो मोतीलाल नेहरू हों, चाहे वो नेहरू जी हों, चाहे वो इंदिरा गांधी हों, चाहे वो राजीव गांधी हों, चाहे वो सोनिया गांधी हो और अब राहुल गांधी हो। एक बात तो तय हो गई दोस्तों कि कांग्रेस पार्टी अपनी पार्टी में डायनेस्ट पॉलिटिक्स का वर्चस्व जिंदा रखने चाहती है। मेरे ख्याल से कांग्रेस के लिए राजनीति में डेमोक्रेसी, एक तरह से हम इस कंट्री को डेमोक्रेटिक कंट्री कहते हैं, डेमोक्रेटिक कंट्री में इलेक्शन प्रोसेस होता है, सिलेक्शन प्रोसेस नहीं होता है, लेकिन कांग्रेस इकलौती ऐसी पार्टी है जिसमें आज भी सिलेक्शन प्रोसेस जिंदा है। एक ऐसी पार्टी जो एक डेमोक्रेटिक कंट्री में इलेक्शन फाइट करना चाहती है, लेकिन खुद की पार्टी में डेमोक्रेसी नहीं है, आप ऐसी पार्टी को किस नज़र से देखेंगे? मैं आपको उनका एक स्क्रूटनी रिपोर्ट जरूर दिखाऊंगा जिसमें उन्होंने क्या लिखा है, ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए, ये कांग्रेस पार्टी का स्क्रूटनी रिपोर्ट है जिसमें लोग कहते हैं कि we have scrutinized each nomination paper and found all the 89 paper valid. 89 nomination के पेपर आए हैं जिन्होंने सबने कहा कि राहुल गांधी, भाई ऐसे तो जेम्स बॉन्ड हो गए, मतलब पूरी दुनिया का ऐसा कोई इलेक्शन प्रोसेस नहीं होगा जिसमें पूरे के पूरे वोट उनको चले जाएं। एक बात तय हो गई आज की डेट से देखा जाए तो ये इंडियन पॉलिटिक्स में गिरता हुआ स्तर है, ये बुरा दिन है, एक तरह से ब्लैक डे फॉर डेमोक्रेसी है कि एक पार्टी जो प्री इंडिपेंडेंस से आज तक जिंदा है, लेकिन आज वो पार्टी पूरी तरह से नेहरू और गांधी परिवार की गुलाम हो चुकी है। पहले हमारा देश ब्रिटिशर्स का गुलाम था, उससे पहले मुगलों का गुलाम था, उसके बाद अब कांग्रेस पार्टी जो हमारे कंट्री का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है, ऑपोजिशन में होना भी एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है, वो गांधी परिवार की गुलाम है। एक मैसेज पूरे यंगस्टर को, पूरे देश को, सारी स्टेट को राहुल गांधी जी ने क्लियर कर दिया है कि नो मैटर आप में कितनी काबिलियत है, आप कितने टैलेंटेड हैं, आप अपने देश के लिए क्या करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, गांधी परिवार को उससे कोई लेना देना नहीं है। अगर गांधी परिवार उस पार्टी में है तो उस पार्टी का प्रेसिडेंट गांधी परिवार से ही चुना जाएगा, जो कि राहुल गांधी जी हैं। राहुल गांधी जी की काबिलियत के बारे में तो क्या कहने, उनके सारे चर्चे पूरी दुनिया जहान में हैं, और सिर्फ चर्चे नहीं है, उनके बारे में मेम्स नहीं है, उनकी बहुत सारी सच्चाई हैं जो आप इंटरनेट से निकाल के एक सेकंड में स्क्रॉल करके देख सकते हो। क्या आप आने वाले समय में कभी भी जिंदगी में ऐसे इंसान को हमारे देश का प्रधानमंत्री देखना चाहते हो? अगर नहीं देखना चाहते तो मैं ऐसे आदमी को किसी पार्टी का प्रेसिडेंट भी नहीं देखना चाहता हूं। यंगस्टर की सारी होप राहुल गांधी से खत्म है। एक समय पर जब हम छोटे थे, सोशल मीडिया का एग्जिस्टेंस नहीं होता था, इनको मीडिया चैनल्स ने चुपचाप से यूथ आइकन बना दिया था। मैं आज तक वो मीडिया चैनल ढूंढ रहा हूं कि किसने इनको यूथ आइकन बनाया था। एक बार मुझे मिल जाना, उससे करूंगा, भाई तेरे को क्या दिखाई दिया था इसको यूथ आइकन बनाने में। आज क्लियर हो गया है, कांग्रेस पार्टी को ना यूथ से लेना देना है, कांग्रेस पार्टी को ना इस कंट्री से लेना देना है। कांग्रेस पार्टी के लिए नेशन फर्स्ट की पॉलिसी नहीं है, कांग्रेस के लिए पॉलिसी है Gandhi first everything second, Gandhi first country second, Gandhi first party second. ऐसी पार्टी से आने वाले यंगस्टर कोई उम्मीद ना रखे, ना कोई स्टेट उम्मीद रखे। और आने वाले इलेक्शन में हमें कांग्रेस पार्टी को जवाब देना चाहिए कि अब ये नया भारत, यह नया देश, ये नया यंगस्टर इस डायनेस्टी की पॉलिटिक्स को बर्दाश्त नहीं करेगा। अब वही लोग राजनीति में राज करेंगे जो काबिल हैं, जो उस काबिलियत को रखते हैं, क्योंकि नया भारत कम से कम इस डायनेस्टिक पॉलिटिक्स से तो चलने वाला नहीं है। तो मेरी सारी यूथ से गुजारिश है, मेरी सारी गुजरात से गुजारिश है, चुनाव में जाएं, वोट डालें, कांग्रेस पार्टी को सबक सिखाएं कि डायनेस्ट पॉलिटिक्स शायद कांग्रेस पार्टी में चल सकती है, लेकिन ये देश बर्दाश्त नहीं करेगा। अब बस बहुत हुआ। जय हिंद, जय हिंद दोस्तों।